हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। देखिए, हम जो ये Gujarat junior pharmacist के एग्ज़ाम के previous year के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे, मैंने इसके फोर्टी तक क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए, दो पार्ट अपलोड कर दिए। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो वो प्लीज़ देख लेना, ओके। और ये जो एम सी क्यूज़ हम अपने चैनल पर डिस्कस करते हैं सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। जीपैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट फार्मासिस्ट एग्जाम है, किसी भी स्टेट का आपका फार्मासिस्ट का एग्जाम है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके, ओके। तो देखिए क्वेश्चन है आप अपना, which is the functional unit of kidney. फिर किडनी का फंक्शनल यूनिट पूछा है, nephron, loop of Henle, bladder या यूरिटर। तो किडनी का फंक्शनल यूनिट होता है नेफ्रॉन होता है, ओके। ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, आपने बिल्कुल सही आंसर दिया इसका। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following the characteristics of nerve fibre. Nerve fibres का कैरेक्टरिस्टिक्स आप लोगों से पूछा है। देखिए ऑल और नन लो, एक्साइटेबिलिटी, कंडक्टिविटी या ऑल ऑफ the above. देखिए नर्व फाइबर के कैरेक्टरिस्टिक्स में ये तीनों आते हैं, ऑल और नन लो को भी फॉलो करती है, एक्साइटेबिलिटी, कंडक्टिविटी। तो आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा all of the above. Next which drug has two chiral carbon. तो इनमें से कौन सी ड्रग है जिसमें दो कायरल कार्बन प्रेजेंट होते हैं? एड्रेनालिन दिया है, नोर एड्रेनालिन, एफेड्रिन या आइसोप्रिनालिन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? एफेड्रिन जो है इसके अंदर दो कायरल कार्बन प्रेजेंट होते हैं, ओके, याद रखना है इसको, ऑप्शन थ्री हो जाएगा एफेड्रिन। नेक्स्ट है question, protein synthesis is done in nucleus, mitochondria, ribosomes, lysosomes. तो प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ होती है? ठीक है, तो ये होती है राइबोसोम्स, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। राइबोसोम्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं इसके, राइबोसोम्स को प्रोटीन फैक्ट्री भी बोलते हैं, ओके। माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये power house of the cell होता है, ओके। नेक्स्ट है question, Warburg Dickinson Lipman pathway is another name of. देखिए glycolysis, citric acid cycle, hexose monophosphate shunt, H M P shunt या ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो वारबर्ग डिकमैन लिपमैन पाथवे किसका दूसरा नाम है बताइए? ऑप्शन वन है ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम होता है। और एक क्वेश्चन और आता है, ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस कहाँ होती है? तो साइटोप्लाज्म, ओके, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका है, one of the following is the full form of C S F. C S F जो है, सी एस एफ का फुल फॉर्म बताइए क्या है? बिल्कुल सिंपल है। देखिए central spinal fluid, cranial spinal fluid, cerebro spinal fluid, none of the above. तो सी एस एफ क्या होता है? सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, ऑप्शन थ्री आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है superficial reflex is a type of which reflex. देखिए acquired reflex, conditioned reflex, unconditioned reflex या मस्कुलरिस एक्सटर्ना। सुपरफिशियल रिफ्लेक्स है किस टाइप का रिफ्लेक्स होता है? ये होता है अनकंडीशनड रिफ्लेक्स, ओके।
ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है butylated hydroxy toluene B H T is used as. देखिए एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट, सस्पेंडिंग एजेंट या कलरिंग एजेंट। तो बुटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोल्यून जो होता है ये क्या होता है, ये एंटीऑक्सीडेंट होता है। ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। और ये वाटर इनसोल्यूबल एंटीऑक्सीडेंट्स में आता है, बुटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोल्यून आता है, बुटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल भी आता है, ये वाटर इनसोल्यूबल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। नेक्स्ट है glycerine suppositories containing 92% glycerine are solidified by the use of. देखिए white wax, stearic acid, sodium stearate या पीईजी पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल 4000। ठीक है, तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, सोडियम स्टीयरेट। ऑप्शन थ्री हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following schedule give standards of medical contraceptives. तो स्टैंडर्ड्स ऑफ मेडिकल कंट्रासेप्टिव्स के लिए कौन सा शेड्यूल होता है, देखिए शेड्यूल सी दिया हुआ है, शेड्यूल सी होता है बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स आते हैं इसमें। शेड्यूल एफ थ्री दिया हुआ है जिसमें क्या आती है umbilical tapes, standards for umbilical tapes आता है शेड्यूल एफ थ्री के अंदर, है ना। और शेड्यूल डी, डी में आता है जो एग्जाम्प्टेड फ्रॉम इम्पोर्ट जो आती है ना स्टैंडर्ड्स, इसमें क्या आता है list of drug exempted from provision of import, ये आता है। इसमें बचा आपका क्या शेड्यूल आर। तो मैं कंट्रासेप्टिव्स के लिए कौन सा होता है, शेड्यूल आर होता है। आपका ऑप्शन जो है फोर राइट हो जाएगा। शेड्यूल्स के बिल्कुल सीधे क्वेश्चन होते हैं और शेड्यूल्स के ऊपर दो से तीन क्वेश्चन जो है एग्जाम में आते ही आते हैं शेड्यूल्स के ऊपर। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है cetrimide is dash type of surface active agent. देखिए न्यूट्रल, कटायनिक, अनायनिक या नन ऑफ द अबव। तो सेट्रीमाइड का मैंने आपको बता रखा है, सी से सेट्रीमाइड, सी से कटायनिक, कटायनिक होता है, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। सेट्रीमाइड किस टाइप का है, कटायनिक सरफेस एक्टिव एजेंट होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका freezing point depression of blood. Blood का फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कितना होता है, ऑप्शन देखिए minus point five two degree Celsius, minus fifty two degree Celsius, point five two degree Celsius है पॉइंट नाइन डिग्री सेल्सियस। तो freezing point depression of blood is option one, minus zero point five two degree Celsius. Next in India hundred proof spirit alcohol corresponds to. Option देखिए इसके 57.1% weight per volume, 57.1% volume per volume, 50% weight per volume, 50% volume per volume. ठीक है, तो जो हंड्रेड प्रूफ स्पिरिट अल्कोहल होता है ये होता है ऑप्शन टू, 57.1% 57.1% 1% वॉल्यूम पर वॉल्यूम है ये। ओके, नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। Next, how many litres of five percent solution can be made from two fifty gram of solid. देखिए 250 ग्राम ऑफ सॉलिड से कितना परसेंट, मतलब कितना लीटर 5% सॉल्यूशन का बना सकते हैं। देखिए 5% का मतलब क्या हुआ, 5 ग्राम इन 100 एम एल, है ना, 5% का हो जाएगा 5 ग्राम इन 100 एम एल। ठीक है, तो 100 एम एल में 5 ग्राम है, ठीक है, तो 250 ग्राम जो है वो कितने एम एल में होगा, सिंपल बता देंगे आप, है ना।
तो ये हम कैलकुलेट करके निकाल लेंगे, तो ये आपका आ जाएगा 5000 M L, 5000 M L का मतलब 5 लीटर, जो आपका ऑप्शन 1 में दिया है। नेक्स्ट है ointment base of mineral origin is olive oil, cotton seed oil, paraffin wax या कैस्टर ऑयल। आंसर क्या हो जाएगा? Option 3 paraffin wax. Next है nitrous oxide cylinder is painted, देखिए ग्रे, ब्लू, ब्लैक या वाइट। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार रिपीट होता है। तो नाइट्रस ऑक्साइड जो सिलेंडर्स होते हैं उसके लिए आपका ब्लू कलर आता है, ऑप्शन 2 राइट हो जाएगा। ब्लैक कलर जो होता है वो किसके लिए? नाइट्रोजन के लिए आता है ब्लैक कलर। ग्रे कलर जो होता है ये किसके लिए होता है? सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड। और जो वाइट कलर होता है ये ऑक्सीजन के लिए। तो ये आपको सारे याद रखने हैं। नेक्स्ट है लिनोलिक एसिड इज, ऑप्शंस हैं saturated fatty acid, unsaturated fatty acid, lipoic acid, none of the above. Linoleic acid जो होता है ये अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स में आता है। देखिए एराकिडोनिक एसिड होता है, ओलिक एसिड, लिनोलिक और लिनोलिनिक एसिड, ये क्या होते हैं? सारे ही अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स में आते हैं। ओके, ओल तो ओलिक एसिड में जो होता है 1 डबल बॉन्ड होता है, लिनोलिक एसिड के अंदर जो दो है दो डबल बॉन्ड होते हैं, लिनोलिनिक के अंदर 3 डबल बॉन्ड होते हैं, एराकिडोनिक एसिड के अंदर 4 डबल बॉन्ड होते हैं। इस टाइप से भी आप पूछते हैं कि इसके अंदर कितने डबल बॉन्ड है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट मॉर्फिन डेरिवेटिव इज, देखिए पैथिडीन, पेंटाजोसिन, लिवोरफेनोल या डिपीपेनोन। तो मॉर्फिन डेरिवेटिव बताइए कौन सा है? ऑप्शन 3 हो जाएगा, लिवोरफेनोल होता है। नेक्स्ट है programmed cell death is called necrosis, mitosis, meiosis, apoptosis. तो प्रोग्राम्ड सेल डेथ जो है इसको क्या बोलेंगे? ऑप्शन 4 एपोप्टोसिस बोलेंगे। नेक्स्ट है acetyl number is, acetyl number क्या होता है? ऑप्शन देखिए, number of M G of K O H required to neutralise free acids in 1 gram of fat. Okay, next option देखिए, number of M G of K O H required to saponify 1 gram of fat, या number of iodine absorb by 100 gram of fat, number of M G of K H required to neutralise acetic acid. देखिए आपसे पूछा एसिटाइल नंबर, देखिए ऑप्शन में दिया है number of M G of Q H required to neutralise fatty acids in neutralise fatty acids, ठीक है। तो ये जो होता है ये आपकी एसिड वैल्यू की डेफिनेशन दी हुई है। जो एसिड वैल्यू होती है वो होती है number of M G of potassium hydroxide required to neutralise fatty acids present in 1 gram of fat और ऑयल, ठीक है। ये एसिड वैल्यू होती है। और जो ये है ना iodine absorb by 100 gram of fat, ये आपकी होती है आयोडीन वैल्यू होती है। ओके, तो आपका एसिटाइल नंबर हो जाएगा option 4, number of M G of Q H required to neutralise acetic acid, ठीक है। ऑप्शन 4 आपका हो जाएगा एसिटाइल नंबर की डेफिनेशन। ओके, क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका enzyme catalyse hydrolysis of substrate. देखिए esterase, lactate dehydrogenase, transaminase, decarboxylase. देखिए कौन से इसमें से कौन से एंजाइम की क्लास है जिसमें क्या है हाइड्रोलिसिस ऑफ सबस्ट्रेट।
ठीक है, वो कैटलाइज करते हैं, सबस्ट्रेट की हाइड्रोलिसिस कैटलाइज करते हैं। ठीक है, तो ये ऑप्शंस आपके सामने हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, नेक्स्ट वीडियो में हम इसको डिस्कस कर लेंगे। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.